चौदा जन्वरी 1761 की सुबै बुद्वार मकर संक्रांती का दिन इस दिन दिल्ली से तकरीवन 80 किलो मिटर दूर पानी पत में भारत का इतिहास नई करवट लेने वाला था एक बार फिर यहीं भारत का भाविश्य बदलने पाला था पानी पत के खरीब से बहने वाली यमुना नदी के किनारे भारत के भविश्य के लिए सबसे एहम लड़ाईों में से एक लड़ी जानी थी यह लड़ाई थी मराठों और काबुल के राजा एहमद शाह दाली के बीच कई लोग मानते हैं के पानी पत की जमीन पर लड़ी गई यह लड़ाई महज आन और शान की नहीं थी बलके यह लड़ाई भारत ये सामराज्य की सीमा को तैकरने बादे थी कुछ लोग तो कहते हैं के यह लड़ाई दो देशों के बीच की सरहत से भी आगे की थी यह लड़ाई भारत ये सब्भेता की सीमा तैकरने की थी पानी पत की यह लड़ाई इस बात के लिए भी लड़ी जा रही थी कि भारत की संप्रोविता को तै करने वाले लोग भारत के ही हो सकते हैं, विदेशी हमलावर की भूमी का इसमें नहीं है. अठारवी शताबदी का ये वो दौर था, जब मुगल दिल्ली के बादशाह तो थे, लेकिन उनकी सत्ता लाल किले तक ही सिमित थी. ये बड़ा दिल्चस्प दौर है, इस दौर में जो पुराना है वो जा रहा है, कुछ नया बन रहा है, हम लोग जिसको बोलते हैं ट्रांजिशन का पीरिड है, इस पीरिड में कई शक्तियां एक दूसरे से टक्रा रही थी, मुगल सल्तनत कमजोर पड़ चुकी थी, मुगल बादशा पूरी तरीके से क्षेत्रिय शक्तियों पे निर्भर थी, 1760 तक आते आते ये कहा जा सकता है कि मुगल बादशा की बादशाहत जो है, दिल्ली और पालंग की बीच में सिमट के रह गई थी ये 1760 का भारत है, दिल्ली में मुगल सल्तनत तो है जरूर, लेकिन उसका प्रभाव लगभा खत्म हो गया है, उत्तर भारत में अवद है, रुहेल खंड है, आज के राजस्थान और तब के राजपुताना में, जैनगर और मेवार के अलावा कई छोटे छोटे राज्ये थ का शासन था, आंधर और तमिल्नाडू में कई स्थानों पर निजाम का शासन था, मराठो ने 1760 में निजाम की सेना को हराया, लेकिन उससे पहले 1758 में ही मराठो ने अपना वर्चस्थ दिल्ली, अवद, रुहेल खंड के साथ साथ पंजाब तक पहला दिया था, मराठा वर मुगलों की कुछ सेना लेकर सिखों की काफी उस वक्त वहाँ पे ताकत थी, ये तीनों मिलकर पंजाब में गए और लाहोर को 175758 में उन्होंने लाहोर पे कबजा कर लिया, और ऐसे करते करते उन्होंने मुलतान, लाहोर, अटक और पेशावर ये चार दगा पर मराठों न वी जरुषा अब्दाली ने जब डुर्रानी एंपाएर बनाया है तो उन्होंने पंचाब का हिस्सा था, वो उन्होंने दुर्रानी एंपाएर में शामिल कर द Brookूर इन लिए, दीरे मराठे, जब उत्तर भारत और उत्तर पंच्म उत्तर भारत कीजर बढ़ने चुनों ग Dil शिदा-सिदा इनकी सरहदें से दुर्धानी एंपायर में लुद्धदार। इस इलाखे को एक एक्स्ट्रीम एक्स्ट्रीम एक्सपलॉईटेशन रहा था और यह जो extremely exploited इलाका था इसके उपर आके मराथे अपना राज़ चलाना शुरू करतेंगे तो जो basic source of income था अफगानों का वो खत्म हो जाने वाला था basic source of income खत्म हो जाने वाला था ये तो उनके लिए जीवन मरण का समाल था मराथे जब उत्तर भारत की तरफ आए तो धीरे धीरे इन लोगों ने उडिसा, बंगाल, उत्तर प्रदेश, बिहार ये तमाम शेत्र जो हैं इन तमाम शेत्रों में इनकी फौजें फैल गई और जगा जगा से इन लोगों ने चौथ और सरदेश मुकी एकटा करना वसूल कर लेकिन यहाँ पर जो चेत्रिया शक्तिया थी, यहाँ पर जो रीजनल पौलिटी थी, जैसे अवद, रुहेल खंड, इन सब उत्तर भारत की जो शक्तिया थी, इन सब शक्तियों को मराठों से खत्रा पैदा हो गया, उसके साथ साथ क्या हुआ, मराठों ने अपना जाल जो मराचों को सबख सिखाया जाए और सबख सिखाने के लिए इन लोगे अपगानिस्तान सब डाली भारत की कि तुछ और को टोड़ अब्दाली पंजाब को जीता हुआ आसानी से दिल्ली तक पहुँचा बीच में मराठा सेना की छोटी टुकणियों से उसका सामना हुआ लेकिन मराठा उसे रोकने में असफल हुए रास्ते में अपना वर्चस्व स्थापित करता हुआ 1760 में अब्दाली जुलाई के महीने में अनुप शहर पहुच गया जब अब्दाली ने भारत की तरफ रुख किया तब मराठा सेना दक्षन में उद्गिर में थी यहां निजाम की सेना को मराठों ने हराया था मराठों के ये बड़ी जीत थी इस लड़ाई के हीरो थे सदाशिवराओ भाव सदाशिवराओ भाव ने अभी कुछी समय पहले उद्गीर में निजाम की सेनाओं को हराया हुआ है एक बड़ी मिजर विक्टरी हासिल की भी है जब नॉर्थ की तरफ पूच करना था तो सदाशिवराओ भाव को भेजना बड़ा लेजिटिमेट सता है और वो प्रोवन जनरल था बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोवन जनरल था अफगान हमलावर एहमद शाह अबदाली को हिंदुस्तान से निकालने के लिए मराठा सेना पती सदाशिवराओ भाव के नित्रत्व में मराठा सेना उद्गिर से दिल्ली की तरफ साथ मार्ज 1760 को रवाना हुई उनके साथ तक्रीबन 40-50,000 सोलजर्ज थे रास्ते में लोग आते रहें ते मिलते दहें लेकिन साथी साथ तक्रीबन 50,000 सिविलियन जी सारे आरे थे साथ सारे आठ से लेके 10 मील हर रोज चला करते थे और जाके नया खेमा डाल देते थे कुछ दिन वहां खे रहते थे फिर 8-10 मील चले फिर खेमा डाल दिया ये इस तरह से चलने वाले लोग थे जब वो निकले वो मराथा आर्मी सब्सक्री के पास सप्लाइज नहीं थे उनको सप्लाइज के लिए आजू-बाजू के गाउ जो थे उते चोड़ी करके ले ले लेते उद्गिर से मराठा सेना को दिल्ली पहुंचने के लिए तकरीबन एक हजार मील का सफर तेह करना था और उत्तर भारत में अब्दाली के खिलाफ लड़ाई के लिए अपने लिए साथ ही ढूनना उस हाल में उत्तर और मद्ध भारत में सक्रिय मराठा सरदारों ने सदा शिवराओ भाओ को चंबल नदी पार नहीं करने की सला थी मगर सदा शिवराओ भाओ का ये देखने का नजरिया ऐसे था कि मैं यहां तक आया हूँ तो लड़ने के लिए आया हूँ यहां पे रुकने का मतलब क्या है और धीरे धीरे ये फौज जो है नर्मदा को पार करते हुए चंबल के लाके में आती है चंबल के लाके में आने के बाद ये धौलपूर पहुँची धौलपूर जो है वो सुरज मलजाट की रियासत में आता था वहां से ये लोग भरतपूर पहुँचे और भरतपूर में ये लोग रहे कुछ दिल ठैरे विश्राम किया जहां सूरजमल जाट ने ये बोला कि अपना भारी सामान आप भरतपुर में छोड़ दीजे और हलका सामान लेकर के हलके हथियारों के साथ जिससे हम अपना च्छापा मार युद्ध कर सकें गाने मी कवा जिसको माराठी बोलते हैं माराठी लोग बोलते हैं उस किसम का गुरिला यूज करने के लिए हम लोग नौर्स की तरफ जाते हैं गुरिला वारफेर आप कहां तेक लड़ोगे एक बार आप अमरावती क्रॉस करके इस तरफ आगए हो शंगाबाद नर्वदा घाटी में आगए यहां क्या गुरिला वा कर रहा था यानि मराठा सेना से 300 किलो मिटर दू अबदाली का इस वक्त का सबसे बड़ा समर्थक रोहिला सरदार नजीब खान था रोहिल खंड में नजीब खान का वर्चस्व था नजीब खान ये सुनिश्चित करने में लगा था कि अहमद शाह अबदाली के खिलाफ मार इंपॉर्टन्ट सत्ता धीश है उत पर का नजीब खान पहले अपील के अगर आप मेरे आते हुए भी मैं कितना बड़ा आदमी हो मैं खुद आपके पास आई हो अगर मेरे आते भी आप मेरी बात नहीं मानें तो यह मेरी खंजर लीजिए और मेरा गला काड़ जीए तो मह यहां से वापस नहीं जाने वाल तो यह सब जो अपील उनके उपर हुआ मैंने मेरे धर्म के खिलाफ लड़ाई की इसके मेरे नाम पर एक बड़ा धबब आएगा जिसके उपर मैं कुछ कहने ही सबूगा तो बड़े रिलक्टेंटली जैसे आप कहते हैं सिर्फ 3,000 सैनिक ले दाट की सेना ने अपना रुख बदला और धौलपूर से अनुप शहर की जगे दिल्ली की ओर कूच कर गए तो यह दीरे जरे मतुरा की तरफ आए फिर मतुरा पार करके यह होडल, पलवल, बदरपूर, बाराकुला और आकरके इन्होंने अपना खेमा जो है कलकाजी मंदिर खजी लाता है उस इस इलाके में पहला कैम था लगा है कुछ तिनों के बाद दिल्ली मिदा दिल्ली अपन अपने सेना को खाना पीना देना पड़ा मुगर जो मुगल जो बातिशा था और उसके बड़ा कुटम कबीला था उनको सब को भी खाने के लिए एक डेड़ लाक रुके महीना को खर्चा आना शुरू हो गया दिल्ली में जब ये शाह जहानाबाद में बैठे वे थे तो इ दूसरी तरफ बहाओ की दिकत लाल किले की चांदी पिगलाने से भी कम नहीं हुई सदा शिवराओ बहाओ ने एक सितंबर 1760 को पेश्वा को लिखा मेरे कैम्प में भूख मरी है, लेकिन कहीं से कोई कर्ज नहीं मिल रहा, हमारे कलेक्टर भी पैसे नहीं ला पा रहे हैं, मेरे सिपाही तो लगातार उपवास कर रहे हैं दूसरी तरफ दिल्ली में मराठों की आसान जीत से, अबदाली कैम्प में घबराहट फैल गई अबदाली, नजीब खान, रोहिला और शुजाओ दौला के साथ अनुप नगर से दिल्ली की ओर खूच कर गया सितंबर का महीना चल रहा था, लेकिन यमुना तब भी उपहान पर थी लहाजा अबदाली को यमुना के पूर्वी तट पर शाहदरा के इलाके में खेमाबंदी करनी पड़ी यानि भाओ की सेना यमुना के एक तरफ दिल्ली में थी और अबदाली की सेना दूसरी तरफ ये वहाँ इंतजार करते रहे, आक्टोबर के महीना आ गया, आक्टोबर के महीने में इन्होंने ते किया कि इन्हें ये पता था कि कुझपूरा में खिला है उस किले में एक अफगान गैरी सन्था उस वक्त कुछ बड़े पैमाने पे 10-15,000 सैनिक, अब्दुस समत खान करके एक सरदार था, कुटुब शाह था जिसने दख्ता जी शिंदे का गला काड़ दिया था ये कुछ लोग उस वक्त कुझपूरा में ठहरे हुए थे कि नदी का पानी कम हो जाए और हम लग नदी पार के दुआब में जाके अब्दाली को मिले और उसकी वएस से अब्दाली के सेना में 10-15,000 के बढ़ोती होने वाली थी दूसरी चीज़ के ये स्टेजिंग पोस्टोनिक वैस यहां पर काफी पैसा भी था और काफी धान भी था जो सेना को काम आता था 16 अक्तोबर को मराठाज ने कुछ कुरा को कॉंटेक्ट किया और उसे गेरने के बाद जो उनकी आर्टल्री थी तो तो तोफ खाना था जो कि इबराहीम खान-गरी जीतने कमान कर रहा था उसे उन्होंने बहुत एवी बमबाडमेंट कुम्शकूर फोर्ट के उपर सुढ्य जो अफगान्स आगे थे वो पीछे रिफीट करने के चकर में पुन्सकुरा फोर्ट के तरफ देगे गेट्स खोल दिया था और मराथा कैवल्जी उनके पीछे आगे और बड़े कटले आम हो गई कहा जाता है कि 8-10,000 अफगानों को वहाँ पर काट दिया जो बचे हुए थे उन्होंने मूँ में घास दाल करके बहारा दे उनका मकसद था उन्हें बताने के लिए हम गाये हैं आमें बचाओ जाओ और इसलिए 4,000 अफगान को कैद करके मराथा क्यांप में ले आया जाया है तो इस तरह कुझपुरा में दाशेरा के दिन उन्हें 7,000,000 रुपिया पैसा मिला एक हजारों मन गेहूं मिले और उसी वहें से जो एक खाना पिना दो-तीन महेने से उनको नहीं मिल रहा था इतनी बड़े सेला को वो उनको दिक्कत है कुछ दिन के लिए दूर होगे अबदली इस वक्त पर यमुना के इस्टन बैंक पर लागा सताशिव भाव ने तकरीबन 3,000 पोज़े रखे थे जो ही क्रोसिंग प्ले से यमुना को उसको रोक लो लेकें बड़ी शरम की प्राथ है 27 अक्टोबर को अबदली ने जब यमुना फ्लड में था उन्होंने नदी को क्रोस है जब पूरी सेना इस तरफ आ गई तब मराथ है कुझपूरा में से तो कुझपूरा से वो जब निकल पड़े थे कुरुक्षितर जाने की दिए तब उनको एक खबर आए कि अबदली ने तो पार कर लिया यह खबर जब आई तो सेना में अफरात तफ्री मची और यह लोग तुरंत वापिस जो है दक्षिन की तरफ दिल्ली की तरफ इसने पूछ किया और दक्षिन की तरफ चलने चुरू गई इस तरीके से भाव की सेना तो जाका के पानीपट पर टिक गई आप अप सिती देख लिए कैसा हो गया है ? सताशु भाव और मराथा आरमी डली के आगे आगे है पानीपत के दिशा में उन्होंने अब्ड़ली को अफगानिस्तान के दिशा से व्लोक पर गया उसके पीछे आगया है अब्दली अब्दली ने सताशु भाव को डिली और पूना के दिशा से ब्लॉक्टर गी पूरी कहानी अब हो गई है जो फौज जिसकी सप्लाइ लाइन चलते रहे मराठों ने अफगानिस्तान से अब्दाली का संपर तोड़ दिया था अब्दाली को रसद की आमद नजीब खान के रोहिल खंड और शुजाउद दौला के अवद से हो रही थी दूसरी तरफ अब्दाली ने जिस जगे खेमा बंदी की उससे दिल्ली और उसके दक्षिन के मराठा वर्चस्व वाले इलाके से मराठों का संपर तूट गया था इससे मराठों के खाने पीने और हत्यारों की आमद अब सिर्फ पंजाब से हो सकती थी अब दोनों की सेनाएं एक दूसरे की सप्लाई लाइन काटने में लग गए सदा शिवराओ भाओ ने इटावा इलाके में वर्चस्व रखने वाले मराठा सरदार गोविन पंद बंदेले को इस बारे में सपष्ट आदेश दिया गोविन पंद बंदेले की सेना ने अपना वर्चस्व दिखाना शुरू कर दिया लेकिन जल्द ही पासा पलट गया, गोविन पंद बंदेले पर अबदाली की सेना ने हमला किया और गोविन पंद बंदेले इसमें मारा गया साथ-साथ कुंश पूरा, जो की पूरा लोजिस्टिक सप्लाइ करा था मराठा उसको अब्दली ने उसे दुबारा जाकर के रिक्याप जब कर लिया अब मराथाज अक्टोबर, नवेंबर, दिसेंबर, जैनूरी था इस पानीपत की इलाके में बंद दूए था और धीरे-धीरे क्यूंकि क्याप इतना चोटा था खाने पीना के प्रभन्ने था वहाँ एक K communalra एक एक एपिडेमिक शुगोट उसमें हजारों की संख्षघा में लाखों की संख्षघा में जानवर मरे पड़े थí लाखों की संख्षघा में आदमी मर रहे हैं व्याखो उसमें लोग शॉर्ट जा रहे थी तो आप उस बद्धू का अंदादा लगाईए जो इस इस इलाके में होगी सारे सरदार सदाशीव राव भाव के पास गए सब लोगों ने जाके सदाशीव राव भूशे किया कि भई आप दे कीजिए करना है क्योंकि हम लोग यहां भूगे मर रहे हैं पूरे रात को वाल कांसे जाए और रात को सदिवन फारा बचे जाए उन्होंने देसाइड कि हम रेकाउट कर लेंगे एक अजीब सा एक बहुत ही लूजली स्ट्रुक्चरड एक प्लान बनाया गया कि हम लोग कैम से निकलेंगे एक घोल बनाया जाएगा प्रेंच स्क्वेर का तरीका था लड्मे का जो एक डिफैंसिव फॉर्मेशन होती थी जो एक स्क्वेर मतलब चारो तरफ एक फोर्ट की तरह अपना अर्मर लगा दिया जाए और बीच में जो अपने जो डिपेंडनेंट्स है जो वीकर सेक्शन उनको बीच में लेके सब स अगर उनूने हम पर कोई रुकावट नहीं लगा जाने के लिए तो ऐसे आगे चल के दिल्ली चले जाएंगी अगर olduğu कोई लगा लगा इं उनुन相h अवरों रुकावटारो नहीं कोचिशगे तो लड़ते लड़ते जाएंगे औ लड़ते जाएंगे और मारते मारते जाए तो अल्ली रिकॉर्स वाज विक्ट्री बतलब एक ही तरीका था इसमें से निकलने का और वो है कि आप जीत जाये लड़ाई दूसरा को इस तरीका नहीं था निकलते ही लगबक कोई मेरे खाल से नौ साड़ नौ बजे होंगे सुबह के कि ये लोग बहार निकले और निकलते ही इबराहीम खान-गर्दी की तरफ से कैननेड शुडूरूरू जो उसका प्लान था कि सबसे पहले left flank जो की इबराहीम खान-गर्धी वो एटच करलेगा अफगान के right-flank में जाकर के उतब जाता ही आटिल्री का fire कोई असर्म देगा लेकिन 9 बजे कि लेफ्लहा कि प्राइम खान जटी के अंदर उनका मेराफ के और क्राक्वाड मताइर फ़र फायर अंग मुव टैक्टिक से वो आगे निकल त्याक पर्द्ध एक बाटालियन आगे चलिए गई उसके फायर किया दूसर बिटालियन उसको और थे बैक्न आगे चले गई ये बिटालियन le so gjithओ विदुज्टु देडं करते करते वो आगे लिए 1 घो और टकड़ीन कर दोक्तय खेर उन के आगेन्जर थे उनको तो मतलब जो अफदाली राइट विंग और सेंटर जो था वो करीब करीब पूरी तरह से लाष्ट हो गया तो सुबह नौ बजे से लेकर दोपहर एक बजे तक जो लगाई हुई उसमें ये स्थिति हो गई थी तो उसतर रोहिलों की और बर्खुरदान खार की सेना की काफी अ तो वो इतना जोर से हमला था मराथों का गोड़े स्वारों का कि वो पूरी अगान सेंटर पीछे हर्टी हर्थी चली गई और भागने लगत रही तक्रीबन बारा बजे ये लगता था इटाक बहुत बढ़ी आफिए और यहां अफिर मराथाज ने उनका सबसे पहला कावलरी विथल देव छिंडे के अंदर थे उन्होंने गल्दी के उन्होंने जल्दी अटाक करते हैं जब वो आगे-आगे इबराहिम गर्दी के पोजेशन से आगे थे अभी आप ही समझ दो उसका नजीचा क्या होगा इबराहिम ना ही आगे फायर कर सकता है क्योंकि उसक प्राग ची थे याने मिलिटरी पुलिस जिसको खा जाता है तो अनोंने मिलिटरी पुलिस को भोई भेजा कि जो भी वापस भाग के आये हैं उनको या तो वही मार दो जो आगे आके लड़े तो यह एक बजे के बाद उन्होंने जो इचे भाग के आये थे वह 10,000 सैनिक वा कि अब दली बारह एक बिजय उस वक्स लगता था कि मराथा ब्रेक आउट कर लेंगे उन्होंने रिजर्व को बहुत अच्छी तरह के सिच्वेशन को करें और उसी वक्त विश्वासराओ जो हाथी पर बैठा हुआता है इसको एक गोली लगके वहीं पर विश्वासराओ मर यह देखने के बाद एकदम से जैसे पानिक जैसे स्प्रेड होता है वैसे मराथा फोज में पानिक शुरू हो गया इस मोमेंट में पूरी लड़ाई अफगान्स आ रहे थे कोई लीडर कंट्रोल नहीं कर रहा था राइट फ्लैंक नहीं आ गई है जब तक यह सदाश्य वा एस इलाके में तक्रीबन त्री इन चार घंटे के लिए एक श्लॉटर रहा था मगर जो बचे हुए थे और जो निशस्त्र थे और जो डिपेंडेंट्स थे जो लड़ने वाले नहीं थे उनकी कतले आम उसके बाद जो हुई छे, साथ, आठ घंटों के लिए वो एक शरमना खटना इस लड़ाई के बाद हुई थी यह बहुत क्रौरिय से लड़ाई की ग को छोड़ कि पूरी राथ स्लॉटर चले लिए दो तेन तक स्लॉटर चलता रहा और अंत में ये इंडियन हिस्ट्री का सबसे काला दिन रहा हुई ये है एबीपी नियूज आपको रखे आगे